नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूं आपकी वही अंजलि। खुदा से प्यारा कोई नाम नहीं होता, उसकी इबादत से बड़ा कोई काम नहीं होता। दुनिया की मोहब्बत में है रुसवाई बड़ी, पर उसकी मोहब्बत में कोई बदनाम नहीं होता। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। सबसे पहले आज जिनका बर्थडे है या एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारी गुड विशेस। तो चलिए अब शुरू करते हैं। जो खुशियां हमें खैरात में मिले उसे हम पसंद नहीं किया करते, क्योंकि गम में कितने भी काले बादल छा जाएं फिर भी हम नवाबों की तरह जिया करते हैं। थोड़े ही पलों की खामोशियां हैं, फिर देखना एक दिन कानों में शोर आएगा। अभी तो सिर्फ तुम्हारा वक्त चल रहा है, लेकिन अपना तो एक दिन दौर आएगा। आपका दौर भी आएगा और जब भी आएगा तब दुनिया आपको सलाम करेगी। आज तेरे लिए वक्त का इशारा है, देखता ये जहां सारा है, फिर भी तुझे रास्तों की तलाश है, आज फिर तुझे मंजिलों ने पुकारा है। जिनके पास जिगर होता है उनका डर से कोई वास्ता नहीं होता। हम अपने कदम उसी जगह रखते हैं जहां कोई रास्ता नहीं होता। तो चलिए जान लेते हैं आज के डेली राशिफल के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए शुभ रंग रहने वाला है गुलाबी यानी कि पिंक, और लकी कलर यानी कि भाग्यशाली अंक रहेगा एक। आज का दिन आपके लिए मिश्रित फलदायी साबित हो सकता है, यानी कि ना ज़्यादा अच्छा रहेगा ना ज़्यादा बुरा रहेगा। कुछ मामलों में आपको मनचाही सफलता मिल सकती है, लेकिन कुछ में आपको निराशा भी हाथ लग सकती है, इसलिए आज का दिन मिला-जुला रहेगा। पुराने बिगड़े हुए रिश्तों में सुधार होता दिख रहा है, नए रिश्तों का आरंभ होने के आसार हैं। इसके चलते मन में खुशी बनी रहेगी और कामकाज को लेकर थोड़ा फोकस भी बना रहेगा, और आपको फोकस बनाना भी चाहिए। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपको बनता बनाया कोई काम बिगड़ सकता है। आज लंबे समय से चली आ रही किसी चिंता के समाप्त होने से मानसिक शांतियां आपको मिल सकती हैं, ये बहुत अच्छी बात है। और तनाव मुक्त होकर अपने आर्थिक मामलों में ठोस और इम्पोर्टेंट फैसला ले पाएंगे आप। अपनी योजनाओं, अपनी प्लानिंग्स को भी क्रियान्वित करने का बहुत ही अच्छा मौका मिल रहा है आपको, यानी कि आपको ऐसे अवसर मिलेंगे कि आप अपनी इच्छाओं को, प्लानिंग्स को आप एक्टिवेट कर सकते हैं। कोई छोटी मोटी बात को लेकर किसी से कहा सुनी हो सकती है, बोलचाल भी बंद होने की संभावना नजर आ रही है। लेकिन कुछ लोग आपसे जलन की भावना रखने की कारण ही इस तरह का वातावरण बनाएंगे, इसलिए ज़्यादा फिक्र आपको नहीं करनी है।
आज का दिन आपके लिए पुराने मसलों पर फिर से कोई फैसला लेने का समय है। आपको कोई ऐसा फैसला लेना पड़ सकता है जिसे आप कुछ समय से टाल रहे हैं। जितनी जल्दी इस विषय को आप निपटा लेंगे, उतना ही सहजता से इसका समाधान भी आपको मिल जाएगा। कभी-कभी एक अच्छे भविष्य के लिए निर्भयता से कदम उठाने चाहिए। आपको अपने जोखिम का पूरा लाभ मिल सकता है। आज किसी काम या फिर योजना की रूपरेखा बनाकर उस पर अमल करें। सफलता बहुत मिल सकती है आपको, बढ़िया मिलेगी। साथ ही प्रशंसा के पात्र भी बनेंगे, बॉस आपकी सराहना करेंगे। समय की चाल आपके पक्ष में है, इसका आपको भरपूर मात्रा में सहयोग करना चाहिए। कभी-कभी लापरवाही और आलस्य जो है इसकी स्थिति उत्पन्न होने से आप अपने काम से ध्यान हटा सकते हैं। संकीर्ण विचारों को अपने ऊपर हावी मत होने दीजिए, बल्कि मुश्किल आने पर घर के किसी वरिष्ठ व्यक्ति का सहयोग अवश्य लें। स्पेशली आज आपको बता दूँ कि लापरवाही और आलस्य से जितना हो सके बचना होगा आपको, वरना अगर आपका जो है काम से ध्यान यानी कि फोकस हट गया तो इस चीज़ का जो फ़ायदा है वो कोई तीसरा उठा सकता है। हो सकता है कि वो जो डील थी वो आपके हाथ से निकल जाए, इसलिए आपको आज इन बातों पर विशेष रूप से ध्यान रखना होगा। चलिए अब आगे बढ़ते और बात करते हैं बिजनेस और करियर के बारे में। तो आज बिजनेस और करियर आपका कहता है कि अपनी व्यवसायिक योजनाएँ किसी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर मत कीजिएगा, पर्सनल रखिए, बेटर रिजल्ट मिलेंगे। कोई आपकी नीतियों को अपनाकर आपको ही नुकसान पहुँचा सकता है। ये तो वही बात होगी कि मेरी बिल्ली मुझे को म्याऊं, इसलिए आपको जो है सावधानी बरतनी होगी। सभी काम के पक्के बिल का उपयोग करें और उसकी जो जेरोक्स कॉपी है, जो जेरोक्स कॉपी आपको बनानी होगी और अपने पास रखनी होगी, वरना कोई भी आप पर उंगली उठा सकता है। इसी के साथ ही आज जो है व्यवसाय में परिस्थितियाँ अनुकूल भी बन सकती हैं। कोई बाहरी संसाधनों द्वारा भी अच्छे ऑर्डर मिलने के योग बन रहे हैं, इसलिए अपना जो है पूरा ध्यान अपने बिजनेस पर आज आपको फोकस करना चाहिए, एकाग्रता बनाकर रखनी है। आज वरिष्ठों से तारीफ मिल सकती है, उन्नति काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकती है। नौकरी की तलाश है तो आज आपको सफलता अवश्य मिल सकती है, क्योंकि सितारे आपके ऐसे ही बने हुए हैं कि आपको नौकरी मिल जाएगी। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के लव लाइफ के बारे में। तो आज लव लाइफ कहती है कि आज काफ़ी रोमांटिक मोड रहेगा आप दोनों में, लेकिन हाँ, आप में से कुछ लोग जो हैं अपने बिजनेस के कारण, काम में जो व्यस्तता है उस चीज़ के कारण आप अपने साथी को टाइम नहीं दे पाएंगे, जिसकी वजह से आपको कुछ नाराज़गी भी हो सकती है उनसे, क्योंकि वो जो है आपको चाहते हैं कि आप उनके साथ थोड़ा टाइम स्पेंड कीजिए, दुख सुख जो है शेयर करें, लेकिन अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो बहुत ही नाराज़गी जताएंगे वो। इस बात का विशेष रूप से आज ध्यान रखिएगा। साथ ही में आज जो है विवाह की बात आगे बढ़ सकती है, परिवारजनों से पूरा सहयोग भी मिलने वाला है।
प्रेमियों के लिए समय अपने रिश्ते को आगे बढ़ाने का है और यही समय है आगे बढ़ाने का, और ज़रूर बढ़ाइए, पीछे मत हटिएगा। अगर आप शादी के बारे में सोच रहे हैं तो बिल्कुल सही निर्णय लीजिए। और हाँ, साथ ही साथ में आज आ है कुछ समय से चली आ रही जो वैवाहिक संबंध में खटपट थी, वो सारी की सारी खटपट अब दूर हो सकती है। आज आपसी संबंधों में और अधिक मधुरता आने के कारण घर में भी जो वातावरण है बहुत ही सुखद रहने वाला है। इसलिए जो है आज आप अपने पार्टनर को कोई उपहार या गिफ्ट दे सकते हैं, उन्हें वो बहुत ही अच्छा लगेगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के स्वास्थ्य के बारे में, यानी कि हेल्थ। तो स्वास्थ्य कहती है कि स्वास्थ्य बहुत बढ़िया रहेगा, सिर्फ बदलते मौसम की वजह से हल्की सी परेशानियां आज आपको उठानी पड़ सकती हैं, लेकिन फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है। नॉर्मल बुखार है, वो ठीक हो जाएगा। इसके साथ ही साथ आज अगर शुगर या ब्लड प्रेशर की जो हाई है उसको नॉर्मल कर लेना चाहिए, तो उसको सावधानी बरतनी होगी ब्लड प्रेशर के मरीजों को और डायबिटीज़ के मरीजों को। इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। खाने पीने को चीज़ों पर मैं हमेशा कहती हूँ कि फोकस करना चाहिए। ग्रीन वेजिटेबल्स बहुत बढ़िया रहेगी। गैस्ट्रिक प्रॉब्लम भी हो सकती है, इसका कारण होगा कि आप खा पी तो लेते हैं लेकिन आप एक्सरसाइज नहीं करते, बल्कि बैठे रहते हैं बहुत ज़्यादा देर तक, तो इससे गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स आपको नॉर्मली हो सकती है। अगर आप सही टाइम पर इसका इलाज नहीं करेंगे तो आपके पेट में दर्द भी आज हो सकती है। साथ ही में आज जो है पैरों में दर्द जैसी स्थितियां बन रही हुई हैं, साथ ही कोई चोट भी लग सकती है, इसलिए घर से निकलते वक्त जो है आपको सावधानी से व्हीकल या फिर आप जो भी चीज़ से, जिस चीज़ से आप जाते हैं बाहर, उसको सावधानी से चलाना होगा। और साथ ही में आज इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट साथ लेना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, आज आपसे भूल हो सकती है। चलिए बात करते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो विशेष उपाय आज आपके लिए है कि आज आपको जो है भगवान शिव के जो है धतूरा बेलपत्र चढ़ाने चाहिए या फिर आपको दूध चढ़ाना चाहिए। साथ ही अगर आप उत्तर पूर्व की ओर मुख करके सोते हैं तो लाभकारी साबित होगा। घर में आप कोई धुनी भी जला सकते हैं। और हाँ, आज अगर आप किसी को, किसी प्यासी को पानी पिलाते हैं तो बहुत ही अच्छा पुण्य आपको मिलता है। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। धन्यवाद।